मंगे वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आगे मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजेगी ये न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा जिंदगी की हर दौड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाडला हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी डादी कैती इससे शफाच ले जाती है च्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो धंडा बगएड़ा सच धजबन खन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिंग उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सर्गी तुछे कानी सुनी है चुपचप सुन आपके गाव में दिल लगए जी राजाती लड़को ना रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडाई है वे आ रहा है तेरे राजकुमारी शुरू किये तो उसने ही कातम करनी चाहिए मैं अपनी इपोती का रिष्ता एक अंग्रेज के नोकर से कर दू नहीं आपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सबको जाओ खाली करना पड़ेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़का जा होता है मना में कानून एलाजी सारा कुछूर मंगे का है जिंदर नी हारले बहुत बुरा किया मंगे नहीं हुई हमको तुझे लगता है तुम लोग की तकलीफ का हःसास मेद उजए तो गया नहीं जाडता तू तुब बड़ा मतलब में निकला मंगे है सिर्फ अपने बारे में सोचा, तू सच में फिरंगी होगी है अब दागया हीरे, जैसे कुछ तैसा दिखाने का फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू ना जारत दादी ना बन, मैंने नहीं सुनानी दर को कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती और मुझे सुना रहा